नमस्कार दोस्तों, welcome to breaking news. Sikkim के सिंगतम में ल्होनक जिले में ऊपर अचानक बादल फटने से तीस्ता नदी में बाढ़ आ गई। सेना के तेईस जवान लापता होने की खबर मिल रही है। राज्य के मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग ने स्थिति का जायजा लिया है। मिली जानकारी के अनुसार उत्तरी Sikkim में ल्होनक झील पर अचानक बादल फटने से लाचेन घाटी से तीस्ता नदी में अचानक बाढ़ आ गई। मौके पर मौजूद अधिकारियों ने बताया कि बाढ़ देर रात करीब डेढ़ बजे शुरू हुई है। तलाशी अभियान जारी है। हादसे में घाटी में कुछ सैन्य प्रतिष्ठान प्रभावित हुए हैं। गुवाहाटी में रक्षा पीआरओ ने कहा, Sikkim के उत्तर में ल्होनक झील पर अचानक बाढ़ आ गई। तेईस जवान लापता था। चुंगतांगा बांध से पानी छोड़े जाने के कारण नीचे की ओर 15 से 20 फीट की ऊंचाई तक जल स्तर अचानक बढ़ गया। इससे सिंगतम के पास बाददांग में खड़े सेना के वाहन प्रभावित हो गए। सेना के तेईस जवानों के लापता होने और इकतालीस गाड़ियों के कीचड़ में डूबे होने की खबर है। बीजेपी नेता उग्येन शेरिंग ग्योत्सो बूटिया ने बताया, सरकारी तंत्र को लगातार लोगों की जान बचाई जा रही है, जिसकी रिपोर्ट आना बाकी है। किसी जान माल का नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन सिंगतम के सार्वजनिक संपत्तियों को नुकसान पहुंचा है। कुछ लोगों को गुमशुदा होने की सूचना है, जिन्हें ढूंढने की कोशिश चल रही है। पहले 18 अगस्त को उत्तराखंड में चमोली के तराली क्षेत्र में भारी बारिश के बाद बादल फटने की घटना सामने आई थी। बादल फटने के बाद प्रणामती नदी का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर बहने लगा था और पिंडर नदी में उफान पर आ गई थी। नदियों का पानी लोगों के घरों और शिव मंदिर में घुस गया था। इससे भारी नुकसान हुआ था। कई घर क्षतिग्रस्त हो गए थे। गौरतलब है कि मौसम विभाग की ओर से कहा गया कि आज सुबह राज्य के तडोंग में पूर्व Sikkim में तीस दशमलव शून्य मिमी, रावंगला में बावन दशमलव शून्य मिमी, मांगांजिया में उनतालीस दशमलव पाँच मिमी, युक्सोम के छब्बीस दशमलव पाँच मिमी, सोरेंग में चौरासी दशमलव शून्य मिमी, नमची में अट्ठानबे दशमलव शून्य मिमी और नामतांग में नब्बे दशमलव पाँच मिमी में बारिश देखी गई। जहां तक Sikkim में मौसम पुनर्निर्माण का सवाल है, Sikkim में अगले तीन से चार दिनों के दौरान हल्की से मध्यम वर्षा होने की उम्मीद है। इधर खबर है कि Sikkim में बादल फटने से 20 से अधिक जवान लापता हो गए हैं। फिर मिलेंगे अगले ब्रेकिंग्स के साथ। धन्यवाद।